नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज बात किया जाएगा Allahabad high court group C या ग्रुप डी की वैकेंसी के बारे में। देखिए ग्रुप सी में कितने आवेदन हुए, टोटल ऑफिशियल डाटा आपको आज के ढाई बजे का दिया जाएगा, ठीक है। ग्रुप सी में कितने टोटल आवेदन हुए हैं एकदम ऑफिशियल दिया जाएगा आज का आपको ढाई बजे कितने आवेदन हुए, ठीक है। ग्रुप डी में जो छठवीं की मार्कशीट वाला मैटर फंस रहा है और आईटीआई वाला, कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि छठवीं सर मार्कशीट में दिक्कत हो रही नहीं है, इसमें क्या सोल्यूशन हो सकता है, और आईटीआई वालों के पास डबल ईयर्स का है और सिंगल ईयर्स का है, तो उसमें पूछ रहे थे, तो उसके बारे में मैं आपका डाउट्स एकदम पूरी तरह क्लियर कर दूंगा। उसके बाद आपके पास एक परसेंट क्वेश्चन नहीं रहेगा पूछने वाला, ठीक है। चलते दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो लास्ट तक बने रहेगा। चैनल पे नया वीडियो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल कर दिएगा, सभी स्टडी ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। कट ऑफ के बारे में भी आपको बता दिया जाएगा, एक्सपेक्टेड क्या रह सकता है ग्रुप सी का, पिछला क्या था वो भी। तो सबसे पहले वीडियो शुरू कर, करने से पहले आपको बता दूं, एक व्हाट्सअप का मैं लिंक दे रहा हूं, आपको जो भी स्टूडियो मटेरियल चाहिएगा आपको मुफ्त में सारा मिल जाएगा। नीचे लिंक DESCRIPTION में जाकर वहां से जुड़ जाइएगा। आवेदन करने से संबंधी कोई दिक्कत हो रही है तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके N E W S K A R O dot com पर जा सकते हैं। ये हमारा ऑफिशियल वेबसाइट है, और आप जाके आप आवेदन कर सकते हैं और रोजगार संबंधी जानकारी यहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे आपका तीन बजे का डाटा है, ये आज का डाटा है। <clears throat> अब इसके बाद फार्म भरेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा, ठीक है। आप आगे का जानते ही आठ डिजिट है, ये ऑफिशियल कोड है जो आपका Allahabad high court में चल रहा है। ये ग्रुप सी वाला कोड है, ग्रुप बी, ग्रुप बी में शायद आपका बाईस लग रहा होगा जहाँ तक मुझे याद है। तो ये आगे का दो, दो चार आठ छोड़ दीजिए। अब देखिए यहाँ से आपका डाटा शुरू हो रहा है वन जीरो से, वन जीरो टू थ्री, लास्ट का मैंने आपका दो डिजिट छोड़ दिया। आप तो जानते हैं वैसे भी दो ही डिजिट होगा, ऐसा तो नहीं कि दस हज़ार बस फार्म पड़ा है। तो यही है एक लाख दो हज़ार तीन सौ निन्यानवे, आज तक आपका एक लाख दो हज़ार तीन सौ निन्यानवे फार्म पड़े हैं। स्पीड बहुत तगड़ी चल रही है, क्योंकि जहाँ तक मुझे याद है परसों के दिन में, परसों यानी आपका सात तारीख जो फार्म दो सुबह तक भरा गया था पचहत्तर हज़ार था, तीन दिन में ये फार्म भर, भरे गए हैं पच्चीस हज़ार, लगभग पच्चीस हज़ार से ऊपर फार्म भरे गए हैं। तो स्पीड पकड़ी है, अब ये डबल स्पीड हो जाएगी अगले दो दिन में। तो आपका जो दस तारीख है और ग्यारह और बारह लगभग आप देखिए ये जो फार्म है आपका एक लाख पचहत्तर हज़ार या दो लाख टच करने का, हंड्रेड परसेंट टच करेगा। इससे ज़्यादा आवेदन हुए हैं आपके ग्रुप डी में। तो ग्रुप डी वाला आवेदन मैं आपको कल दिखाऊंगा, ठीक है, वो भी ऑफिशियल प्रूफ के साथ ऐसे दिखाऊंगा। तो ये आपका देख लीजिए एक लाख से ऊपर फार्म पड़ चुके हैं। कंपटीशन की बात करें, जो पिछले साल कंपटीशन की कट ऑफ कितना पे गया था, तो मैं जहाँ तक मुझे मुझे याद है, अब पेपर में हम लोग अपीयर हुए थे उसके उसके बेस से बता रहे हैं, जिसका भी जनरल से चौहत्तर की पचहत्तर नंबर था, शायद पचहत्तर चौहत्तर चौहत्तर से लेकर छिहत्तर के बीच में नंबर था जिसका भी था, बहत्तर से लेकर पचहत्तर के बीच में जिसका भी नंबर था, उनको शॉर्टलिस्ट किया गया था आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए, ठीक है। आप समझ लीजिए कि जो भी आगे स्कोर एक दो आगे हुआ होगा, जो मैंने आपको पचहत्तर चौहत्तर स्कोर बता रहा हूँ, उससे इससे एक ही दो नंबर आगे पीछे था, ठीक है। अस्सी के ऊपर इसको इतना, इतना तो मैं श्योर हूँ कि अस्सी से ऊपर नहीं गया था, क्योंकि चौहत्तर नंबर वाले का भी पचहत्तर नंबर वाले का भी टाइपिंग के लिए बुलाया गया था। तो नॉर्मल सी बात है कि कट ऑफ आपकी इसी के इर्द गिर्द थी, चौहत्तर पचहत्तर छिहत्तर की थी, ठीक है। तो ये पिछले साल का था। अब कट ऑफ इस बार भी इससे कम जाने की उम्मीद ज़्यादा नहीं जाएगी, जहाँ तक मुझे लग रहा है। वो आगामी आने वाले दिनों में आपको आइडिया लग जाएगा, ठीक है। अब बात किया जाएगा आपका ग्रुप डी वाले समस्या बच्चों के पास पड़ी हुई है कि सिक्स की मार्कशीट की क्या किया जाए। तो सिक्स देखिए मैं बता रहा हूँ, जहाँ तक मुझे पता है, जो बच्चे हमारे साथ के डीवी कराए थे 2018 वाले में, उन्होंने बताया था कि 2018 वाले मार्कशीट में कंपलसरी कर रहा है, लेकिन छः वाले में इतनी मैंडेटरी नहीं रहती है कि चाहिए ही। लेकिन आप एक काम कीजिएगा, रिस्क से बचने के लिए, क्योंकि बड़ी संस्था कम पेपर करा रही है तो थोड़ा रिस्क हो सकता है, आप जहाँ से पाँचवीं पास, जहाँ से आप पाँचवीं पास करके आठवीं में आपने एडमिशन कराया था, क्योंकि पाँचवीं का सनद के बाद ही छठवीं में एडमिशन होता है, ठीक है। तो वहाँ जाके आप अपना रजिस्ट्रेशन उनसे बोल दीजिएगा कि हमारा एक मार्कशीट बना दीजिए, इसी बेस पर वो आपका बना देगा। क्योंकि देखिए छठवीं में कोई बोर्ड यूनिवर्सिटी काम नहीं करती है, तो जो भी हाथ से मार्कशीट बना देंगे वो आपका मान्य हो जाएगा, कोई उसमें दिक्कत नहीं होने वाली, ठीक है। एकदम कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि आप घबराइए मत कि ये ऑफिशियल है कि नहीं, ऑफिशियल कोई मैटर नहीं छः वाले में। लेकिन जो आपका आईटीआई वाला मैटर है, बच्चे पूछ रहे थे कि सर मेरा दो साल का क्या मैं आवेदन कर सकता हूँ, तो भाई इसमें साफ साफ दिया है एक साल के लिए, तो दो साल वालों के लिए एलिजिबिलिटी नहीं है। बहुत से डिग्री आती है आईटीआई ट्रेड में एक साल वाली, तो जितनी भी एक साल वाली आती है मैक्सिमम कहूँगा वो लोग सब लोग भर सकते हैं, जितनी भी ट्रेड की आती है, चाहे वो डीजल मैकेनिक हो गया, चाहे कोऑपरेटर वेल्डर हो गया, चाहे जो मतलब जो भी वैकेंसी आती है उसमें सब लोग अप्लाई कर सकते हैं। एक साल वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं, दो साल वाले इसमें अपीयर नहीं होंगे। यदि आप आवेदन कर भी रहे हैं तो अपने रिस्क पे कर रहे हैं, आगे रिजेक्शन का चांस बन सकता है, ठीक है। धन्यवाद। आज हम बात करने वाले हैं Allahabad high court के बेस्ट बुक के बारे में, जो चक्षु पब्लिकेशन द्वारा लाया गया है। इस बुक की सबसे बड़ी खासियत दोस्तों है, इस बुक में आपको एरर देखने को नहीं मिलेगा। बुक में सबसे ज़्यादा अच्छा आपको यही है, जितने UP triple S C UP के एग्जाम हुए हैं, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके फंसने का रिकॉर्ड इस बुक से रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि इस बुक में आपको एरर के साथ ही जो भी बुक का पैटर्न रहता है, नवीनतम पैटर्न में जो करंट में चलता है उसके आधार पे, और आपके एक्सपर्ट द्वारा ये आपका बुक तैयार किया जाता है। इसमें किसी प्रकार का एरर देखने को नहीं मिलता, जो अन्य बुकों में आपको मैक्सिमम दे, देखने को मिल जाता है। अन्य बुकों की तुलना में सबसे बड़ा बुक आपको यूपी में क्यों सेल, सेल किया जाता है, सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। सबसे बड़ी बात है कि इसमें 2450 आपको क्वेश्चन बहुविकल्पी मिल जाएंगे, जो किसी भी अन्य बुक में आपको 100% देखने को नहीं मिलते हैं। 25 प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे। आप कोई भी बुक लीजिएगा उसमें 5 से लेकर 7 या 8 तक या 2-4 तक प्रैक्टिस सेट देते हैं, उससे ज़्यादा नहीं मिलता है।
इसमें दो साल के आपको पेपर मिल जाएगा, जो प्रीवियस हुए हैं वो उस बेस को देख के बनाया गया है। एनटीए पैटर्न को भी फॉलो किया गया, जो नए संस्था इस बार एग्जाम की जा रही है उसको भी फॉलो किया गया। अब पूरा एकदम नवीनतम पैटर्न पैटर्न पे आपको जो इस टाइम आपका जो एनटीए एग्जाम करा रही है उसको बेस के बेस देखकर बनाया गया है। तो देखिए ये बुक आपके ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों जगह प्रोवाइड करा दिया गया है। नीचे एक लिंक मैं DRISCRIPTION में डाल दे रहा हूँ, वहाँ जाके आप ऑनलाइन तुरंत परचेज कर लीजिए, क्योंकि इसका एग्जाम आपको दिसंबर जनवरी तक करा लिया जाएगा। तो मौका बहुत शानदार है। नीचे लिंक DRISCRIPTION में है, तुरंत जाके ले लीजिए, क्योंकि इससे बेस्ट बुक आपको मार्केट में नहीं मिलने वाली। मैं चैलेंज कर रहा हूँ। धन्यवाद।